नमस्कार दोस्तों, UK Gardening चैनल पर आप सभी का स्वागत है जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने आपके समने मेरा पाइनेपल का प्लांट रखा है तो आज का वीडियो पूरी तरह से पाइनेपल के प्लांट के उपर वेरिगेटेड है इस वीडियो में मैं आपको पाइनेपल के प्लांट की केर, पाइनेपल के प्लांट को कैसे रिपॉट करे, इसे किस तरह का सॉयल मीडिया लगता है और हमारे जो दो पाइनेपल के क्राउन थे जिसे हमने दो महिना पहले जो वीडियो में बताया था कि पाइनेपल के क्राउन को कैसे ग्रो किया जाता है वही दो क्राउन का अपडेट में आपको देने वाला हूँ आज इस वीडियो को दोस्तों पूरा end तक के जरूर देखें क्योंकि ये वीडियो बहुत informative होने वाला है और यदि आप भी अपने घर पे pineapple का plant उगाने वाले है या फिर आपके घर पे pineapple का plant पहले से ही है तो ये वीडियो पूरी तरह से आपके लिए है वीडियो को end तक के दे दोस्तों कुछ समय के लिए rooting नहीं हुई थी मगर अब इसके लिए दो महिने बाद लगभग rooting स्टार्ट हो चुकी है और ये अपने अंदर एक छोटे-छोटे से roots को grow करना स्टार्ट कर दिया है दूसरा crown था दोस्तों ये वाला दोस्तों ये pineapple के crown को मैंने थोड़े दिनों के लिए पानी में dip करके रखा था इसको जो नीचा वाला पाट होता है उसे मगर हुआ क्या कि पानी में रहने की वज़े से ये pineapple का crown नीचे से सड़ने लगा था मैंने जो सड़ावा पाट था उसे कपड़े से साफ किया इसके उपर जो बैविस्टीन फंगिसाइड आता है उसे लगा करके इसे कुछ दिनों के लिए बाहर सूखने के लिए रख दिया लगबग 24 से लेके 48 घटा ये बाहर सूखा था उसके बाद में मैंने इसे वापस सोईड में लगा दिया अब लगबग इसे भी दो महीना हो चुका है और इसके अंदर भी roots को उगना स्टार्ट हो चुकी है दोस्तो पाइनेपल के क्राउन को उगाना बहुत ही आसान होता है इसे आसानी से आप भी उगा सकते हैं मैंने एक detailed वीडियो बनाया था जिसके अंदर मैंने बताया था कि पाइनेपल के क्राउन को कैसे ग्रो किया जाया वो वीडियो का लिंक आपको description में मिल ज requirement होती है जैसे कि sunlight, पानी और fertilizer, sunlight की बात की जाये तो पाइनेपल के प्लांट को एकदम full sunlight में रखे, 8-12 घंटे की दूप हमारे पाइनेपल के प्लांट के लिए बहुत बढ़िया रहती है, ये दूप के अंदर हमारे पाइनेपल के प्लांट की ग्रोथ और अच्छे होती ह और पाइनेपल के प्लांट एकदम healthy बना रहता है, पाइनेपल के प्लांट को जादा पानी नहीं लगता है, यदि आप अपने पाइनेपल के प्लांट में दो दिन के अंदर एक भर भी पानी देते हैं, तब भी आपका पाइनेपल की ग्रोथ बहुत बढ़िये रहेगी औ और आपका प्लांट एकदम healthy बना रहेगा, चलिए दोस्तो अब हम देखते हैं हमारे पाइनेपल के प्लांट को वीगली बेसिस पे कौन-कौन से फर्टिलाइजर देने चाहिए, और कौन-कौन से फर्टिलाइजर को देने से हमारे प्लांट के अंदर क्या-क्या चीजों क रिक्वार्मेंट फुल्फिल होती है, दोस्तो सबसे पहना फर्टिलाइजर जो मैं अपने पाइनेपल के प्लांट में देता हूँ, वो है पोल्ट्री मैनियोर याने की पोल्ट्री फार्म की खाद, इसके अंदर माइक्रो नियूट्रियंट होते है, नेचरल यूरिया होत वो है बोन मील और नीम खली का मिक्स, दोस्तो बोन मील के अंदर केल्शियम होता है, फॉस्फोरोस होता है, जिससे हमारे प्लांट की जो रूट होती है, वो अच्छी तारह से ग्रोथ उग लेती है, और नीम खली के अंदर बहुत चैसे माइक्रो नियूट्रियंट होते है जो poultry manure के अंदर नहीं होते है यानि कि ये fertilizer हमारे plant की जो basic requirement होती है micronutrient की ये पूरी तरह से उसे satisfy करता है दोस्तो poultry manure, नीम खली और bone meal के mix की यदि आप एक मुठी अपने plant के अंदर हर हफ्ते देते हैं तो इससे आपके plant की growth बहुत बढ़िया रहेगी चलिए, अब हम देखते हैं हमारा अगला fertilizer कौन सा है अगला fertilizer है दोस्तो, seaweed extract दोस्तो, seaweed extract के अंदर बहुत सारे micronutrient होते हैं जो micronutrient, poultry manure और नीम खली के अंदर नहीं मिल पाते हैं वो सारे ही micronutrient हमारे seaweed extract के अंदर होते हैं pineapple के plant में seaweed extract का spray 15 से लेके 20 दिन के अंदर एक बार आप कर दे तो इससे आपके pineapple की growth और अच्छी रहेगी और आपको plant एकदम healthy बना रहेगा चलिए, अब हम देखते हैं हमारे pineapple के लिए किस तरह का soil media बनाना चाहिए pineapple के plant के लिए एक दव well-drained soil mix अच्छा रहता है एसा soil mix जिसके अंदर जरा भी water retaining property है तो उसके अंदर हमारा pineapple का plant मर सकता है soil mix को बनाने के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ बालूरेद, garden soil garden soil के अलावा मैं यूज़ करने वाला हूँ इसके अंदर bone meal और नीम खली को bone meal और नीम खली के उपर एक detailed video मैंने बनाया था उस video का link आपको description में मिल जाएंगा और मैंने उसे i button में भी add किया है bone meal की वाज़े से हमारे soil mix के अंदर calcium की मातरा अच्छी खासी रहेगी और जो अगला ingredient है वो है ये cocoa pit दोस्तों इस soil mix में मैं जो भी ratio यूज़ कर रहूँ वो सारा ratio आपको description में मिल जाएंगा तो आप प्लीज एक बार description चेक कर ले उसके अंदर ये सारे components का ratio मैंने बताया हुआ है दोस्तों मैंने इस सारे component को अच्छे से मिला लिया है अब मैं इस soil mix के अंदर fertilizer मिलाने वाला हूँ fertilizer के लिए मैं यूज़ कर रहू पोल्ट्री मेने और का यदि आपके पास में काउटम कमपोस्ट हो, किचन वेस्ट कमपोस्ट हो या फिर वर्मी कमपोस्ट है तो आप उज़ने भी यूज़ कर सकते हैं ये सारे ही चीज़ों का जो ratio है वो ratio आपको description में मिल जाएंगा आप प्लीज description चेक कर लें ये सब चीज़ों को mix करने के बाद में हमारा soil mix ready हो जाएगा और हम हमारे pineapple के plant को इस soil mix के अंदर report कर सकते हैं तो दोस्तों ये देखिए मैंने मेरे soil mix के अंदर pineapple के plant को report कर लिया है इसे report करके मैंने एक बड़े वाले 14 इंच के गमले में लगाया है ये गमले के अंदर हमारे pineapple के अंदर add में fruit भी आ जाएगा तो इसके लिए मैंने एक बड़े गमले को चूज किया चलिए आज की वीडियो को यही समप्द करते हैं फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में कुछ नए information के साथ में ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like करें और यदि आपको gardening से related वीडियो देखना पसंद है और आप खुद भी एक gardener है तो please channel को subscribe करें और bell notification आइकन जर नेवाद happy gardening आपको दिन शुब हो